Hello guys, welcome back to my channel kitchen Gunjan की। और आज मैं बनाने वाली हूँ मिल्क केक। आप देख सकते हो कितना बढ़िया सा बनके तैयार हो गया है ये। तो इसको आज हम बनाएंगे और बहुत आसानी से, बहुत जल्दी बन जाएगा ये। और इसमें ज़्यादा चीज़ें भी हमें चाहिए नहीं होती हैं। तो इसको बनाना हम शुरू करते हैं। यहाँ पे मैं ले रही हूँ दूध, फुल क्रीम मिल्क है ये, और डेढ़ किलो के करीब मैंने दूध लिया है। दूध को उबाल दिया था, जो भी मिलाई आई थी वो भी ले ली है। आप पैकेट वाला दूध ले सकते हैं। तो इसको हम चलाते रहेंगे, अच्छे से चलाएंगे। चार से पाँच छः उबाल आ जाने चाहिए। उसके बाद मैं इसमें डाल दूँगी फिटकरी। और आप देख सकते हो मैंने बस चुटकी भर ही फिटकरी डाली है ताकि इसमें दाने पड़ जाएं। साथ ही मैं डाल दूँगी इसमें चार चम्मच चीनी। और बस इसको चलाते रहेंगे। एकदम से दाने नहीं पड़ेंगे, जितना ये पकता जाएगा उतने बाद में दाने पड़ते जाएंगे। एकदम से दूध नहीं फटता है, या उसमें अगर जो आप ज़्यादा डाल देंगे तो दूध ही फट जाएगा, आपका मिल्क केक नहीं बनेगा। अगर उसको बिल्कुल ही बहुत ही कम डालेंगे तो ये आपका पेड़े जैसे बन जाएंगे। तो आपको बैलेंस करके बहुत ज़्यादा चीज़ें बहुत कम नहीं डालनी है। यहाँ पे मैंने इलायची पाउडर भी डाल दिया है। और एक और चीज़ है, इसको आप डालने के लिए आप देख सकते हो इसमें दाने पड़ते ही जा रहे हैं। यहाँ पे आप नींबू भी ऐड कर सकते हो, विनेगर भी, टाटरी भी और फिटकरी भी। इन चारों में से कोई भी चीज़ इसमें दाना डालने के लिए डाल सकते हो, लेकिन उनकी मात्रा बहुत कम होनी चाहिए, यानी कि बहुत क्वांटिटी कम में डालनी है। कुछ एक ड्रॉप्स नींबू की, कुछ एक ड्रॉप्स विनेगर की, इस तरह से कोई भी एक एक चीज़ आप डाल सकते हो। यहाँ पे मैंने घी भी ऐड कर दिया है और आप देख सकते हो कितने अच्छे से दाने पड़ गए हैं इसमें। जितना ये पकेगा उसमें बाद में ही दाने आते चले जाएंगे। अगर आप इसमें ज़्यादा डाल देंगे तो दाने तो पड़ेंगे लेकिन पानी भी बहुत ज़्यादा छूटेगा, इसलिए ध्यान रहे कि बहुत कम आपको डालनी है चीज़ें। अब जिसमें भी मैं इसको सेट करूँगी उसको कंटेनर में मैं घी लगा लूँगी ताकि ये आसानी से निकल जाए हमारा मिल्क केक। वैसे इसमें सेट करने के लिए कम से कम तीन किलो दूध चाहिए होगा हमें। ये इतना बड़ा कंटेनर है। तो आप देख सकते हो कितना गाढ़ा सा होने लग गया है, काफ़ी हद तक सेट होने की कंडीशन पे है ये। इतना हमें इसको कुक कर लेना है। उसमें दाने भी बहुत बढ़िया पड़ गए हैं, साइड से बबल आ रहे हैं और ये घी भी छोड़ रहा है, कढ़ाई कढ़ाई छोड़ रही है ये मिल्क केक हमारा। बस इसको अच्छे से हमें चलाते रहना है, कंटिन्यूसली हमें चलाना है, इसको छोड़ना नहीं है, वरना तो ये लग जाएगा नीचे से, क्योंकि इस टाइम पे गैस भी बहुत गर्म होती है और ये भी पूरा पका हुआ होता है। यानी कि अब हम गैस बंद कर देंगे, हो गया है ये। और बिल्कुल गरम-गरम ही हमें इसमें सेट करना है।
आप देख सकते हो ये कितना कम है। अगर इसको पूरा बनाने के लिए कंटेनर को भर देंगे तो ये अच्छे से ही इसमें हीट बनी रहेगी और इसमें कलर भी अपने आप से आ जाएगा। तो हमें बर्तन उसी तरह से लेना है ताकि इसमें हीट बनी रहे और इसका कलर अच्छे से निकल के आए। अब मैं इसी में इसको सेट कर दूँगी और थोड़ा सा लेबल कर दूँगी ताकि ये बिल्कुल अच्छे से सेट हो जाए। अब इसको हम किसी भी चीज़ से हम इसको कवर करेंगे, ढक के रखेंगे। अब यहाँ पे मैं एक कपड़ा ले लूँगी। यहाँ पे मैंने तौलिए का यूज़ किया है, आप कोई भी कपड़ा ले सकते हैं और बस इसको सेट कर लीजिए। ढक के रखना है हमें ताकि इसकी हीट बनी रहे और चार से पाँच घंटे के लिए इसको ऐसे ही छोड़ देंगे। तो अब देख लेते हैं इसको एक बार कि किस तरह का ये सेट हो गया है। ये देख सकते हो आप, ये देखिए कितना अच्छा बन गया है ये। अब आपको इसमें हल्का सा कलर चेंज लग रहा है कि नहीं, आप बताइएगा ज़रूर। अब ये बिल्कुल सेट हो गया है। अब मैं इसके पीसीस कट कर लेती हूँ। इसकी थोड़ी सी साइड हटा हटा देते हैं ताकि अच्छे पीस निकल के आ जाएं। और आप देख सकते हो कितना बढ़िया सेट हुआ है ये। तो इसके लंबे लंबे हम मिल्क केक काट लेंगे और आप देख सकते हो कि डेढ़ किलो दूध में कितना मिल्क केक बन के तैयार हुआ है। तो मैंने काट लिए हैं ये। अब इसको निकाल लेते हैं, बहुत आसानी से निकल जाएगा ये। ये देख सकते हो आप कितना बढ़िया सा निकल गया है ये। साइज़ भी कितना अच्छा आया है इसका निकल के। अगर ये अच्छा मेरा दूध थोड़ा ज़्यादा होता तो ये और भी अच्छा बन के तैयार होता है, ताकि इसमें जो ये लेबल इसका थोड़ा मोटा होता है साइज़। अब इसको मैं सर्व कर लूँगी। तो ये बन गया है हमारा मिल्क केक। तो आप देख सकते हो कितना बढ़िया लग रहा है देखने में भी, खाने में भी बहुत टेस्टी है ये। आप ज़रूर से इसको ट्राई कर सकते हो, आपको बहुत पसंद आएगी ये रेसिपी। ये देख सकते हो कितना अच्छा लग रहा है। ये सिर्फ और सिर्फ डेढ़ किलो मिल्क का है, डेढ़ किलो दूध यूज़ किया है तब जाके इतने पीस बने के तैयार हुए हैं। तो आप थोड़ा ज़्यादा दूध लीजिए और उसी हिसाब से आपको टाटरी विनेगर या जो भी चीज़ फिटकरी है या फिर नींबू है, इनमें से कोई भी चीज़ आपको बहुत थोड़ी थोड़ी करके डालनी है। एक बार में तो बिल्कुल नहीं डालनी है, थोड़ा थोड़ा करके डालनी है, तब जाके वो बहुत अच्छा सा बन के तैयार होगा। दो चार बूंद वो भी ड्रॉप्स डालनी है, एकदम से भर के नहीं डालनी वरना दूध फट जाएगा, दाने नहीं बनेंगे। ठीक है, तो आप इस तरह से इसको बना सकते हो और ये बहुत टेस्टी सा बन के तैयार हुआ है। आप इसको घर में अपने गेस्ट को आसानी से दे सकते हो, उनको पता भी नहीं चलेगा कि आपने घर में बनाया है या आप बाहर से लाए हैं। इतना अच्छा टेस्ट आएगा इसका। तो मिलते हैं नई वीडियो के साथ में, तब तक के लिए बाय बाय।